चिराग पासवान ने अपने चाचा पशुपति पारस से कुछ ऐसा बदला लिया कि उन्हें कहीं का नहीं छोड़ा। पहले उनसे उनकी पार्टी छीन ली, उनसे उनके जो जीते हुए सांसद थे, जो उनके दल में थे, उनको भी अपने में मिला लिया और उसके बाद उनको एक भी टिकट नहीं मिला। और अब हाल ऐसा है कि उनको कहीं का नहीं छोड़ा गया और उनके राजनीतिक करियर पे फुल स्टॉप लगा दिया है चिराग पासवान ने। बदला लेने का जो ये प्रक्रिया उन्होंने अपनाया है वो बहुत ज्यादा अलग है। क्या है उनका बदला, किस तरीके से अपने चाचा पशुपति पारस से लिया है उन्होंने बदला, इस पूरी जानकारी इस पूरे घटनाक्रम से हम आपको रूबरू कराएँगे। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. आपको ज्ञात होगा जब चिराग पासवान की पार्टी खंडित हुई थी और उनके चाचा पशुपति पारस का नाम सबसे पहले और सामने आया था, जिन्होंने इस पार्टी को तोड़ा था और उनके पांच विधायकों के साथ उन्होंने अपनी एक अलग पार्टी बना ली थी। लेकिन अब स्थिति यह हुआ कि स्थिति पूरी बदल गई लोकसभा चुनाव 2024 में और पशुपति पारस को एक भी सीट एनडीए की तरफ से नहीं मिला, जबकि पांच सीट चिराग पासवान को मिलता है। पांचों में पांचों चिराग पासवान जीत जाते हैं। यही नहीं, वो जीत के केंद्रीय मंत्री बन जाते हैं और उसके बाद जो उनका ऑफिस था जिसमें रामविलास पासवान बैठते थे उसको भी अपना लेते हैं, उसको भी अपना बना लेते हैं। और अब स्थिति यह है कि यह माना जा रहा था कि राज्यसभा भेजे जाएंगे पशुपति पारस, लेकिन चिराग पासवान ने कुछ ऐसा खेला कर दिया कि उनका यह रास्ता भी निरस्त होता हुआ दिखाई दे रहा है। मैं आपको बता दूं कि उपेन्द्र कुशवाहा का नाम सबसे पहले आ गया है। उपेन्द्र कुशवाहा का नाम कंफर्म हो गया है कि वो जा रहे हैं राज्यसभा और एनडीए उन्हें चुन के राज्यसभा भेजने वाली है, जिसके ऊपर यह कयास लगाए जा रहे हैं कि इसमें हाथ जो है वो चिराग पासवान का ही है, क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा से चिराग पासवान की बहुत बनती है। और इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब चिराग पासवान का नॉमिनेशन था तो उसमें प्रस्तावक के तौर पे उपेंद्र कुशवाहा ही गए थे और उपेंद्र कुशवाहा उनके प्रस्तावक के तौर पे उन्होंने अपना हस्ताक्षर भी किया था। मतलब इन दोनों में काफी क्लोजनेस है, काफी दोस्ती है, काफी याराना है। और कई बार लोकसभा चुनाव के दौरान चिराग पासवान के घर ये लंच करते हुए भी पाए गए, यानी उपेंद्र कुशवाहा। और इससे ये बात जो है स्पष्ट हो चुका है कि उपेंद्र कुशवाहा जो है वो चिराग पासवान के बहुत करीब हैं और यही वजह है कि चिराग पासवान ने उनके लिए सिफारिश की, उनके लिए रिक्वेस्ट किया, उनके लिए गुजारिश की और उन्हें राज्यसभा भेजने में वो सफल रहे। और साथ ही साथ अपने चाचा से वो बदला भी पूरा ले लिया जो वो रोते वक्त उन्होंने वादा किया था। उन्होंने कहा था कि जिसने मेरी पार्टी तोड़ी है मैं उसे कहीं का नहीं छोड़ूंगा। और वो स्थिति आज पशुपति पारस की देखने को मिल रही है। वो वाकई उनके पास अब कुछ नहीं बचा, ना कोई सांसद बचे, ना ही अब राज्यसभा जाने का कोई अवसर बचा और ना ही उनके उनका जो ऑफिस था जो कि रामविलास का ऑफिस था और उसके बाद उनका हो गया था, और ना ही वो ऑफिस बचा। मतलब अब कहीं के नहीं है पशुपति पारस। चिराग पासवान ने जो बदला, जो बदले की कसम ली थी वो उसने पूरा कर दिया, वो उन्होंने करके दिखा दिया कि भाई अगर आपने ऐसा किया है और जो मैंने कसम खाई थी, फूट फूट के रो रहे थे चिराग पासवान और उस वक्त इन्होंने कसम खाई थी कि मैं अपने पार्टी तोड़ने वालों को कहीं का नहीं छोड़ूंगा। और वाकई आज पशुपति पारस कहीं के नहीं बचे। मतलब वो एक मामला देखने को मिल रहा था, एक मुद्दा देखने को मिल रहा था कि हो सकता है वो राज्यसभा जाएंगे या राज्यसभा भेजे जा सकते हैं, लेकिन उनके नाम पे फिर से एक बार अटकलें लगा दी गई है और उनके जगह पे उपेंद्र कुशवाहा को राज्यसभा भेजा जा रहा है। और उपेंद्र कुशवाहा में खासा फायदा भी है, कोयरी वोटर को एक्वायर करने के लिए एक बहुत अच्छा गेम चेंजर बन सकते हैं उपेंद्र कुशवाहा और इस वजह से उन्हें राज्यसभा भेजा जा सकता है, भेजा जा रहा है और हो सकता है आगे चल के उनको मंत्री पद भी दे दिया जाए। लेकिन बात अगर पशुपति पारस की करें तो पशुपति पारस के ऊपर कहीं ना कहीं ग्रहण लगता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि उनके पार्टी की प्रवक्ता जब मीडिया से रूबरू हुई तो उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, जिनको राज्यसभा भेजा गया उनको कांग्रेचुलेशन, बधाई, लेकिन अब हम उम्मीद करते हैं कि उनके नाम के आगे माननीय गवर्नर शब्द जो है वो जोड़ा जाएगा, यानी उन्हें गवर्नर बनाया जाएगा। अभी एक बात कितनी सच होती है, कितना सही होता है, ये तो अभी देखना आगे पड़ेगा, लेकिन अभी तक ये क्लियर है कि पशुपति पारस कहीं नहीं जा रहे, राज्यसभा भी वो नहीं भेजे जा रहे। बाकी इस खबर को लेके और जिस तरीके से चिराग पासवान ने उनसे बदला लिया है, इस बात को लेके आप क्या सोचते हैं, कृपया कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर साझा कीजिए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।